नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel GS study point पे। आज हम राजनीतिक भूगोल के बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस कर रहे हैं और टॉपिक हमारा है, हिंदी में बोलते हैं अंतःस्थ क्षेत्र या फिर दूसरा नाम क्या है, BUFFER ZONE. तो इंग्लिश में बोलते हैं BUFFER ZONE. तो आप इंग्लिश याद रखिए क्योंकि हिंदी तो थोड़ा टफ रहता है, तो BUFFER ZONE याद रखिएगा। तो BUFFER ZONE होता क्या, पहले हम ये समझ लेते हैं। तो BUFFER ZONE क्या होता है, दो शक्तिशाली देशों के बीच जो है एक छोटा सा जो देश होता है जो अपने आप में कैसा है, स्वतंत्र है, और ये देश क्या होता है, तटस्थ होता है, यानी कि दोनों देशों के का में से किसी का पक्ष नहीं लेगा वो, और वो क्या करता है, शांति कायम करने का प्रयास करता है, यानी दोनों के बीच में संघर्ष करने से रोकता है। तो इसी क्षेत्र को क्या बोलते हैं या फिर इसी देश को क्या बोलते हैं, बफर स्टेट बोलते हैं इसको। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे बहुत अच्छा हमारे पास एग्जाम्पल है, चाइना इधर हो गया आपका और इधर भारत हो गया, और इनके बीच में क्या हो गया, नेपाल। तो नेपाल हो गया, या फिर हम भूटान भी ले सकते हैं। तो दोनों ही क्या है, भारत और चीन के बीच क्या है, बफर स्टेट की तरह कार्य करते हैं। ऐसे ही तिब्बत हुआ करता था पहले कभी, वो भी जो भारत और चीन के बीच बफर स्टेट हुआ करता था पहले, लेकिन बाद में जो है चाइना ने जो है उस पर अपना अधिकार कर लिया, क्लेम कर लिया उसको। तो ऐसे ही विश्व में अनेक देश मिलते हैं जिनके बीच में बफर स्टेट पाए जाते हैं, जैसे जर्मनी और फ्रांस के बीच में, तो फ्रांस यहाँ पे हो गया, जर्मनी यहाँ पे हो गया, इनके बीच में छोटा सा देश होता है बेल्जियम, तो वो भी क्या है, इन दो, दोनों देशों के बीच में बफर स्टेट की तरह कार्य करता है। फिर रसिया हो गया आपका इधर, और यहाँ पे हो गया जर्मनी। अब इनके बीच में एक देश था छोटा, कौन सा था, पोलैंड, ये भी क्या है, वो बफर स्टेट की तरह कार्य करता है। तो ये भी क्या है, बफर स्टेट के अच्छे उदाहरण हैं। तो चलिए हम देख लेते हैं बफर स्टेट की क्या खास बात होती है। तो BUFFER ZON जो होता है, दो शक्तिशाली राज्यों के बीच एक स्वतंत्र देश होता है। तो पहली बात क्या होना चाहिए, देश कैसा होना चाहिए, स्वतंत्र होना चाहिए, उस पर किसी अन्य का अधिकार नहीं होना चाहिए, जिसका अपना एक अलग अस्तित्व होता है। ये दो शक्तिशाली देशों के बीच एक तटस्थ राज्य होता है, यानी कि न्यूट्रल स्टेट होता है वो, जो शक्तिशाली राज्यों के बीच शत्रुतापूर्ण संघर्ष होने से क्या करता है, रोकता है, यानी कि दोनों के देशों के बीच में संघर्ष होने की को रोकता है, युद्ध होने से रोकता है, और उनमें तनाव कम करने में सहायक होता है। हालांकि कभी-कभी जो है युद्ध की स्थिति अगर होती है तो यह स्वयं राजभूमि बन जाता है, यानी कि युद्ध का क्षेत्र बन जाएगा वो, और बड़ी शक्तियों का शिकार बन जाता है। फ्रांस और जर्मनी के बीच बेल्जियम तथा रूस और जर्मनी के मध्य पोलैंड इसके अच्छे उदाहरण हैं। दक्षिण पूर्वी एशिया में जो है लाओस शीत युद्ध के दौरान दो शक्ति खंडों के बीच के खंडों के बीच बफर क्षेत्र बन गया था। फिर चीन तथा सोवियत संघ के बीच जो है वैचारिक संघर्ष बढ़ने से मंगोलिया जो है BUFFER ZON बन गया। तो आप देखेंगे चाइना और सोवियत के बॉर्डर के बीच में क्या मिलेगा आपको, मंगोलिया एक देश है जो BUFFER ZON की तरह कार्य करता है। फिर रूस ने जो है साइबेरिया की ओर कदम बढ़ाया। जब रूस जो है साइबेरिया की तरफ डेवलपमेंट करने की ओर बढ़ा तो ऐसे में क्या हुआ, और मंगोलिया में जो है प्रचार का प्रयास किया।
इसकी प्रतिक्रिया के रूप में चीन ने क्या किया, चीन की जो है, चीन ने सीमा जो है, जो चीन की सीमा थी वहाँ पे छः, वहाँ की जो चीन ने जो है सीमा क्षेत्र में जनसंख्या के साथ जो है निर्जातीय संबंधों के दावे करने शुरू कर दिए। यानी कि जो मंगोलिया पर क्या करने लगा वो रूस की सीमा पर निर्जातीय यानी कि जो वहाँ पे पहले से चली आ रही पारंपरिक संस्कृति, भाषा और वहाँ के रंग रूप, इस आधार पे जो है अपने दावे करना स्टार्ट कर दिया कि ये क्षेत्र चीन चाइना का है, ना कि रसिया का है। तो ऐसे में क्या होगा, दोनों देशों के बीच में क्या होगा, तनाव बढ़ेगा, जाहिर सी बात है। तो वही लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है कि चीन ने जो है सीमा क्षेत्र में जनसंख्या के साथ निर्जातीय संबंधों के दावे करने शुरू कर दिए। जब रसिया कहाँ किधर की ओर बढ़ने लगा था, रसिया जा रहा था साइबेरिया के क्षेत्र की ओर। इससे दोनों देशों के मध्य क्या हुआ, तनाव बढ़ गया। और साथ ही मंगोलिया का जो अंत अंतःस्थ अंतःस्थ क्षेत्र यानी जो BUFFER ZONE है के रूप में महत्व बढ़ गया। अब ऐसे में क्या है, यानी मंगोलिया का जो है BUFFER ZONE के रूप में महत्व उसका बढ़ा। फिर थाईलैंड ने जो है इंग्लिश तथा फ्रांसीसी प्रभाव क्षेत्रों को पृथक करने के लिए जो है महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, परंतु थाईलैंड कभी भी शासित नहीं हुआ। ऐसे अफगानिस्तान को जो है रूसी साम्राज्य के विरुद्ध प्रबंधित किया गया, यानी कि अफगानिस्तान को ऐसा ऐसे मैनेज किया गया कि उसका जो है रूसी साम्राज्य के जो है उसका विरुद्ध उसका इस्तेमाल किया गया। फिर दक्षिण अमेरिका में जो है पराग्वे तथा उरुग्वे जो हैं स्पेनिश और पुर्तगाली प्रभाव क्षेत्र के बीच BUFFER ZONE के रूप में कार्य करते हैं। तो हमने देख लिया विश्व में जो अनेक क्षेत्रों में कि कहाँ पे किस क्षेत्र में जो है कौन देशों के बीच में है बफर क्षेत्र स्थापित किए गए हैं या फिर स्थापित हैं। फिर लिखा हुआ BUFFER ZONE जो है इसलिए जीवित रहते हैं, यानी वो इसलिए जीवित रहते हैं क्योंकि वे दो शक्तिशाली राज्यों का क्या करते हैं, पृथक रहते हैं और शक्तिशाली राज्यों के सौजन्य से यानी उन, उन्हीं का उन्हीं के लाभ से वे अपनी सीमा को बनाए रखते हैं। किसी भी जो एक शक्ति द्वारा उनका अवशोषण दूसरी शक्ति से शत्रुता का कारण बन जाता है। मान लीजिए कोई देश बड़ा देश है, उसके बीच में छोटा सा एक छोटा सा देश है कोई, और इधर भी एक कोई बड़ा देश है, तो ऐसे में क्या होगा, ये जो होता है ये छोटा देश जो है अपनी आपको अस्तित्व में इसीलिए रख पाता है क्योंकि अगर ये इस पे आक्रमण करेगा तो उसका उसका विरोध ये करेगा, यानी ये इसके साथ हो जाएगा। अगर ये इस पे आक्रमण करेगा तो उसका विरोध ये करेगा तो ये इसके साथ हो जाएगा। यानी कि जो शक्तिशाली देश हैं उन्हीं के सौजन्य से वो अपनी सीमा को बनाए रख पाते हैं। और ये क्या है, बड़ी किसी भी बड़ी शक्ति के अवशोषण के द्वारा उनका अवशोषण करने से रोकते भी हैं। तो यही आपका क्या हो गया, BUFFER ZONE हो गया। तो I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि BUFFER ZONE क्या होते हैं, और मैंने इसमें पूरा क्लियर कर दिया आपको है। और एग्जाम्पल के रूप में भारत का भी ले सकते हैं कि डाल सकते हैं वहाँ पर हैं। अब साथ में विश्व के अनेक अन्य क्षेत्र भी हैं जहाँ पे आप देख सकते हैं कि BUFFER ZONE पाए जाते हैं और जो युद्ध को रोकने का प्रयास करते हैं।
तो वीडियो फिर यहीं पे ख़त्म करते हैं। वीडियो को पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक मार देना और कमेंट के माध्यम से बताइएगा वीडियो कैसा लगा। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और GEOGRAPHY OPTIONAL के पेड ग्रुप से जुड़ने के लिए आप हमें इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं। नंबर हमारा क्या है, double eight six zero double five eight five three zero. तो इस पे जो है GEOGRAPHY OPTIONAL के पेड ग्रुप से संबंधित क्वेरी कर सकते हैं। इसमें पेड ग्रुप में आपको पीडीएफ नोट्स भी मिलेंगे, साथ में TEST SERIES कराया जाएगा और साथ में आपको अगर पर्सनल गाइडेंस दिया जाएगा, कोई भी अगर टॉपिक पे आपको डाउट होता है या फिर कोई कन्फ्यूज़न होता है तो। तो चलिए आज का वीडियो हम फिर यहीं पे ख़त्म करते हैं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ।